बीतिकल सुम्ब में महवीर कीसरी दंगल बड़े ही धुमधाम से संपन हुआ इस दंगल में तकरीबन सतर कुष्टियान लड़ी गई और मौके की सबसे बड़ी उपलब दी इसमें हर्याना की लड़कियों द्वारा भाग लेना रहा हर्याना की तोनु लड़कियां मोनिका और सोनु ने अपनी-अपनी मालियां जीती दंगल में खास कर लोकल पहलबानों का दब-दबा रहा और दंगल आयोजको की भी यही कोशिश थी कि लोकल टाइलेंट को उभारा जाए जिससे की वो आने वाले समय में अपना और अपने गाउं का नाम रोशन कर सके इस दंगल में मुख्याती थी के रूप में यूथ फॉर्स सोसाइटी के चेयर्मेन राहुल संबयाल जी रहे जिन्होंने 21,000 आयोजको को दिये मौके पर बोलते हुए यूथ फॉर्स सोसाइटी के चेयर्मेन राहुल संबयाल ने कहा कि यूवाओं के अंदर दबी हुई शम्था को उनके अंदर छुपे हुए टाइलेंट को उभारना ही उनका लक्षे है और इस दिशा में किया गया कोई भी प्रियास को वह पूरा समर्थन देंगे उन्होंने आयोजको के सारे काम की प्रशनसा करते हुए कहा कि इतने कम समय में बढ़िया दंगल का आयोजन करवाना निश्चित तोर पर दंगल आयोजको की एक बहुत बड़ी उपलब्धी है इस मौके पर आदर्श विद्या ग्रोप उफ इंस्टिट्यूशन के डाइरेक्टर अनुपम संब्याल और एंसी यूथ विंग के प्रधान राजिश्वर सिंग गोलू पूर्व सरपंच नसीप सिंग और भी बड़े सारे गणमान्य व्यक्ति उपस्थत रहे दंगल कमेटी की तरफ से पंकर शर्मा, सुरेश कुमार मुकेश शर्मा, संधोक सिंग, मुकेश कुलदीप सिंग, सुभाश सिंग, यश्पाल शर्मा, रामदास शर्मा, शंभु दत आदी लोग मौजोद रहे बड़े धुमधाम से संपन हुआ महवीर केसरी दंगल जिखेए जुबाओं को हमारा ये संदेश है जैसे कि आपने यहां पर देखा होगा जहां जितने भी पहलवान लड़े हैं उनमें से 90% वो लोकल थे लोकल जूज की ग्रूमिंग हो वो आगे बड़े यही हमारा लक्षी है इसी को लेकर इस दंगल का उजोजन किया गया था और सबसे बड़ी बात है इसमें जो गर्ल्स पहलवान हमने बाहर हर्याना से बलाई थी मेरे ख्याल में कोई 40-45 बारिश आ गई है उसकी बज़े से थोड़ा सा बिगन पड़ा है बाकी बहुत अच्छा आपने जैसा आपने देखा वो बहुत अच्छा चल रहा था हां जी जैसे कि आपने देखा कि फिटनस कैसे बड़ा और क्या थबूत होगा कि दोनों जो फीमेल पहलवाना है उन्होंनों मेल पहनबानों को हरा दिया और जब इन्सान कुछती लड़ता है जैसा आप पहनवानों का श्रीर देख रहे हो उसमें खुद बाखुद एक जज़बा जाता है कि वो नशे के खिलाफ खुद बाखुद हो जाता है मेरा तमाम जबाओं से यही संदेश है कि नशे को शोड़ कर अपने श्रीर को मानसिक तोर पर अपने आपको सबस्पनाए और एक देश का जो फ्यूचर है उसको सरक्षित करें जैसा कि मैं आपके मादेम से यह संदेश देना चाहता हूं तमाम पबली को कि हम कोशिश करें कि यह दंगल और बहतर बनता जाए और अगले सारिस में और अच्छा आपको देखने को मिले